हाई एवरीवान और वेल्कम बेक तो मैं चैनल सेंस नेस्ट मैं रूबी सेंट आप सब कैसे है आई होब यू आ डूइंग वैल मैं भी बिल्कुल ठीक हो और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ जिली पनी की रेसिपी यह बहुत ही इजी रेसिपी है इवन बिगनर्स और बैचलर्स केन ऑल्सो मेक एक तो फ्रेंट इसमें किया क्या इंग्रीजिएंस की जरुवत है आप पहले देख लेते हैं उसके पहले अगर आप ने हैं मेरे चानल में तो सब्सक्राइब करना मत बूलिए और सब्सक्राइब करने की बाद बेल बिटिन क्लिक करना मत सेंसनेस्ट और मेरे फेस्बुक पेज है सेंसनेस्ट इसमें मैंने क्या क्या इंग्रीडियंस की जरुवत है पहले तो पनीर यहां पे मैंने तो 50 ग्रैम्स ऑफ पनीर लिया है अनियंस मैंने लिया है क्यूब्स में कट करके स्प्रिंग अनियंस है और ऐसे भी अनियंस को छॉप करके मैंने रखा है और जिंग्जर पेस्ट है और ग्रीन चिलीज है अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग अब ग्रीन चिलीज ले सकते हैं कैप्सिकम है उसे भी मैंने क्यूब्स में कट किया है साथ में है गार्ली गार्ल और विनिगर की भी जरुवत है और साथ में हमें चाहिए पनीर में मैंने एड़ किया सॉल्ट एकॉर्डिंग टेस्ट और साथ में एड़ करूंगी चिली पाउडर और साथ में कश्मीरी रेड चिली पाउडर इससे बहुत अचा कलर आएगा और साथ में एड़ करें कॉर्ण ब्रॉर 2-3 स्पून्स हैं सारे चीज़ों को अच्छे से मेक्स करें मेक्स चुवल प्रॉपर्ली और इसे बाइप हैंड ही आप अच्छे से मिक्स करें और मिक्स करके इसे अलग रख लें वाइट ओईल ले ले कड़ाई में और जैसे ही ओईल गरम होगा इसमें बैच वाइज आप पनीर को डीफ फ्राय करके निकाले गोल्डिन ब्राउन होने तक उसी तरह सारी पनीर को आप अच्छे से फ्राय कर ले और फ्राय करके अलग निकालके रख ले दूसरी कड़ाई ले ले और कड़ाई में उसी ओईल को थोड़ा सा एड़ करें दू चमज के करी और जैसे ही ओईल गरम होगा इसमें एड़ करें ख्रश किया होगा गार्लिक गार्लिक को थोड़ा फ्राइ करने की बाद इसमें एड़ करें स्प्रिंग अनियन्स और स्प्रिंग अनियन्स को भी अच्छे से फ्राइ करें उसके बाद इसमें एड़ करें जिंजर पेस्ट और जिंजर पेस्ट आड़ करने की बाद इसे अच्छे से मिक्स करें और इसे अच्छे से फ्राइ करें तब तर जब तर रो स्मेल न चला जाए फिर इसमें एड़ करें क्यूब्स में कट किया हुआ अनियंज और साथ में एड़ करें कैपसिकम अब सारी चीजों को अगीन अच्छे से मिक्स करें mix it well properly और साथ में ग्रीन चिलिस भी आप एड़ कर दें जितनी आपको तीखा पसंदार आप ग्रीन चिलिस एड़ कर सकते हैं अब बारी है सब तरह के सॉस का इसमें आड़ करें टोमाटो सॉस साथ में आड़ करें सोया सॉस और साथ में आड़ करें चिली सॉस और उसकी बाद इसमें आड़ करें विनिगर सबी चीजे आपने देखा होगा कि मैंने two teaspoon के करीब add किया है सोया sauce one teaspoon के करीब और vinegar भी two teaspoon के करीब अब सारी चीजेशे से mix करें mix it well properly two teaspoon contour को मैंने water में dissolve करके mix करके रखा था उसे ही मैं अभी add करूँगी और इसे add करने के बाद अच्छे से आप stir करें इससे बहुत ही अच्छा gravy बनेगा सारी चीजों को अच्छे से mix करें आप देख सकते कि कितना अच्छा slurry एक texture आया है अब इसमें add करें fry किया हुआ पनीर को और पनीर को add करने के बाद सारी चीजों को अच्छे से mix करें mix it well properly और इसे garnish करें coriander leaves से या spring onions की साथ इसे garnish करें और इसमें black pepper powder जरूर अड़ करें इससे भी बहुत ही अच्छा flavor आएगा आप इसे गर्मा गरम serve कर सकते as a snacks या आप इसे serve कर सकते with पुलाव के साथ भी आप इसे वेच पुलाव के साथ भी आप इसे serve कर सकते तो friends आपको ये recipe कैसे लगी मुझे comment करके जरूर बताएगा तो और अगर आप नए है मेरी चैनल में subscribe करना मत भूले सबस्क्राइब करने के बाद bell बचुन क्लिक करना मत भूले ताकि मेरे नए वीडियो का notification आजा और यू विल बी फर्स बन तो सी लाइक कीजिए शेयर कीजिए असमच अस पॉसिबल विद फ्रेंट एंड फैंड फैंड आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉल्यो कर सकते मेरा इंस्टाग्राम हैं यू है सेंसनेस्ट तो प्रेंस मिलते हैं आप सबसे आन माइ नेक्स यह एंट एंटरेस्टीग व्लाइबी इंटिल जिन भी बिल्ए को स्टाग्राम में आप सेंटेबिवे नेक्टे मेरा इंट प In